हेलो दोस्तों डिलीशियस भोजन में स्वागत है आपका आज हम बनाने वाले हैं अंडा लेकिन अंडे को हम बिल्कुल अलब तरीके से बनाएंगे तो इसमें बनाने के लिए क्या चाहिए हमें लसुन पूरा एक डली लिया है मैंने इसना बड़ा डली पूरा छील लिया है दो टमाटर प्याज हरी मिर्च और धनिया इस सारी सामगरी का हम पेश्ट बनाएंगे और क्यूंकि लाइन नहीं है दोस्तों तो इस सारी सामगरी में सील बट्टे पे पीशूंगी तो मैं पीश कर आपको तब दिखाती हूँ सारे मसाले मैंने पीश लिया है गैस को ओन कर दिया है कडाही में तेल रखकर रख दिया है गरम होने के लिए तेल हमारा गरम हो रहा है देख लेते हैं तेल गरम हुआ है या नहीं तेल गरम हो गया है कि अब कुछ भी नहीं डालना है तेल में तीधे यह मसाले जाएंगे दोस्तों बहुत ही इजी और बहुत सिंपल हो कि आपके साथ कर लेंगे कि अब तक जब तक कि सारे मसालों को एक साथ डाल देंगे कि आपके सामगरी अच्छे से पख गई है और अपना तेल की छोड़ चुकाने अब हम इसी समय क्या करेंगे यह दो चमच दही है हम दही को एक करेंगे जब हम दही डालेंगे इसी समय यह धनिया पाउडर है इसमें हल्दी भी मिला हुआ है जड़काई बना है यह डाल जोगे और अच्छे से चलाएंगे दीरे लिये ताकी दही पख जाए और खटने न पढ़े के पकड़ हैं पकड़ाई पुआ है और चलाते गुए पखाएंगे अब मसाले हमारे पख गए हैं अब कि अंडे भी जाल देंगे अंडों को खोड़ा मुटाले के सहुन पखाएंगे हलके हाठों से हुआ चलाते हुए चलाते हुए इस मीडियम रखेंगा शाई फ्लेम नहीं रख़ना है तो हलके हलके हाठों से चलाते हुए थोड़ा सा पानी डालेंगे अब हम, बहुत ज्यादा पानी नहीं डालेंगे, अला देते हैं एक बार से, और इसी समय हम नमक भी डाल देते हैं, नमक स्वाद के अनुसार, और पगने देंगे हम, सबजी हमारी पग गई है अंडे की, और अब हम गैस को आफ कर देते हैं, और थुरा सा ठंडा हो जाए, तब मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ, दोस्तों, अब हम निकाल लेते हैं, देखिए कितनी बढ़िया ग्रेवी बनी है, निकाल लिया है प्लेट में, थोड़ी सी धनिये की गार्निशिंग कर देते हैं, और थोड़ा सा हम किनारे से इस तरह से गलमिच पाॉंडर टाल देंगे, दोस्तों, मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से यह रेसिपी बताई है आपको, अगर आप अंडे नहीं खाते हैं, तो अंडे की जगा आप आलू का इस्तमाल कर लें, सेम प्रोसेस रहने का आप आलू को थोड़ा सा बस फ्राई करके डालने बस, यही आपको करना होगा, रेसिपी आपको कैसी लगी आप जरूर बताएं हमें वीडियो को लाइक करें और वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद